दोस्तों bsnl अब पहले से बेहतर हो चुका है। दरअसल इन्होंने अपना नया लोगो ही अनवील नहीं किया है, बल्कि सात नई सर्विस भी अनवील कर दी। अब नए लोगों के अंदर आपको ये देखने को मिल रहा होगा कि bsnl कनेक्टिंग इंडिया नहीं, अब bsnl कनेक्टिंग भारत हो चुका है, क्योंकि ये भारत संचार ही तो था। तो यहाँ पर अब कई सारी फैसिलिटी और ऐड कर दी गई हैं जो कि jio, airtel, वीआई को थोड़ा सा हक्का बक्का करेंगी कि अच्छा भैया ये भी अब आगे निकलना चाह रहे हैं हमसे। दरअसल ये पहले से ही यूनिवर्सली अफोर्डेबल तो था ही, मतलब सस्ते सस्ते प्लान अभी भी हैं इनके पास में, जिसकी वजह से हम इसके ऊपर शिफ्ट भी हुए हैं। लेकिन इसी के साथ साथ अब और भी ज़्यादा नेटवर्क ये अपना एक्सपेंड करता चला जा रहा है। मतलब इंडिया का कोई भी ऐसा राज्य या कह लो सिटी नहीं है जहां पर bsnl का सिम नहीं चलेगा, मतलब हर जगह तो चलेगा। ऊपर से 5G का रोल आउट भी शुरू हो चुका है और 4G तो ये हर जगह मतलब लाते ही जा रहे हैं, और लेकिन 5G का भी ये है कि अगले साल तक हो जाएगा, कई सारे मेजर सिटीज़ के अंदर तो आ ही जाएगा। लेकिन मेन क्या है कि ये स्पैम फ्री नेटवर्क बना रहे हैं, जिस तरीके से airtel ने किया है उसी तरीके से ये भी कर रहे हैं कि भैया आपको स्पैम कॉलों से बचाया जाएगा। ऊपर से जिसके पास में bsnl का नेटवर्क है उसको एफ टी टी एच यानी कि फाइबर टू होम नेटवर्क का वाईफाई भी ऐसे ही दे दिया जाएगा कि आप अगर कहीं पर ट्रैवल कर रहे हो तो bsnl का आप वाईफाई भी यूज़ कर सकते हो। ऊपर से वाईफाई रोमिंग की सर्विस भी अब ये ऐड कर रहे हैं, और जिसके पास में फाइबर टू द होम यानी कि एफ टी टी एच कनेक्शन मौजूद है उसको ये 500 से ज़्यादा टीवी चैनल भी देंगे, जो कि बता रहे हैं कि प्रीमियम चैनल्स ही होने वाले हैं। ऐसे नहीं कि इधर उधर के चैनल डाल दिए उसके अंदर, सारे प्रीमियम चैनल ही होने वाले हैं। और आप कहीं से भी एयरपोर्ट से, रेलवे स्टेशन से एटीएम के टाइप की एक मशीन लगा दी गई है, उससे सिम निकाल सकते हो bsnl का। और ये जो केवाईसी होती है सिम लेने से पहले, वो भी सारी की सारी आप इसी मशीन के ऊपर कर सकते हो, जिसके बाद में वो एक सिम देगा आपको और वो सिम आपका हो जाएगा, उसके बाद में उसे लेके चल दो। और ऊपर से ये इंडिया का पहला ऐसा टेलीकॉम होने वाला है जो कि सैटेलाइट टू डिवाइस कनेक्टिविटी भी आपको देगा एसएमएस करने के लिए। मतलब कि आप एसएमएस सैटेलाइट के थ्रू भी कर सकते हो, जो कि एप्पल फीचर देता है यूएस कनाडा के अंदर, उसी तरीके का फीचर ये भी दे रहे हैं कि आप डायरेक्टली सैटेलाइट से ही कनेक्टिविटी लाकर एसएमएस कर लो। सो यहाँ पर ये देखने को तो ज़रूर मिल रहा है कि bsnl के ऊपर लोग विश्वास दिखा रहे हैं, तो bsnl भी कुछ ना कुछ करने की कह रहा है कि भाई हम भी करके दिखाएंगे आपके विश्वास को पूरा। हालांकि टाइम लगेगा उसके अंदर थोड़ा सा, लेकिन हाँ ये कर तो रहे हैं अपनी तरफ से पुश। दोस्तों आपको याद होगा एलॉन मस्क के जेट को एक बंदा ट्रैक करता था जिसने अकाउंट बना रखा था Twitter के ऊपर एलॉन जेट। इसका नाम है जैक स्वीनी, जो कि अपने ट्वेंटीज़ में ही हुआ करता था उस वक्त में जब ये प्राइवेट जेट को ट्रैक करता था एलॉन मस्क के, और ये काफ़ी ज़्यादा मतलब उस वक्त में चर्चाओं के विषय में था। एलॉन मस्क ने इसको कहा कि मेरे से पैसे वैसे ले ले, लेकिन इस अकाउंट को बंद कर, इसने मना कर दिया। जिसके बाद में एलॉन मस्क ने क्या किया, एलॉन मस्क ने पूरा Twitter ही ले लिया। उसके बाद में उसको एक्स बनाकर इसको बैन कर दिया। हालांकि एक्स बनाने से पहले ही इसको बैन कर दिया था, जिसके बाद में इसने कहा कि ठीक है मैं एक्स पे से बैन हो गया तो क्या हुआ, मैं Instagram पे चला जाऊंगा, मैं दूसरे प्लेटफॉर्म पे चला जाऊंगा, मैं फेसबुक पे चला जाऊंगा। लेकिन अब यहाँ पर मार्क ज़करबर्ग ने अपने मेटा के प्रोडक्ट्स के ऊपर से भी अब इस बंदे को बैन कर दिया है कि प्राइवेट जेट को ट्रैक करना बिल्कुल भी सही नहीं है। तो इसलिए इसको थ्रेड, Instagram, फेसबुक और कई जगहों से बैन किया जा रहा है कि भैया कहीं भी तेरी चलने नहीं वाली है। जहां पर खुद एलॉन मस्क के लॉयर तक ने ये बात कहा है कि भैया तुम्हारे लिए ये गेम हो सकती है, तुम्हारे लिए फेम पाने का रास्ता हो सकता है, तुम्हारे लिए पैसे कमाने का ज़रिया हो सकता है, लेकिन किसी और के लिए ज़िंदगी और मौत का एक सिचुएशन हो सकती है कि आप उसके प्राइवेट जेट की इंफॉर्मेशन बता रहे हो कि इस वक्त में यहाँ घूम रहा है, इस वक्त में वहाँ घूम रहा है। मतलब जिसको कुछ करना होगा वो शायद इनको ट्रैक करके कर सकता है इस तरीके की इंफॉर्मेशन पाके। दोस्तों फूड डिलीवरी एप्लीकेशन तो आप सभी के मोबाइल के अंदर होगी, आप कहीं पर भी जाते होंगे उससे अपना खाना मंगवा लेते होंगे और उस जगह की लोकेशन आप भेज देते होंगे कि इस जगह पर आ जा भैया खाना लेके। तो इस तरीके से ही एक बॉयफ्रेंड अपनी एक्स गर्लफ्रेंड को ट्रैक कर रहा था बेंगलुरु के अंदर, जहां पर उस लड़की ने ही बताया है एक पोस्ट के अंदर कि मेरे साथ में इस इस तरीके की चीज़ें हो रही थी। मतलब आप सोच के हैरान रह जाओगे कि वो एक फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म के ऊपर काम करता था लड़का, बल्कि अभी भी करता है, जहां पर वो उस लड़की को ट्रैक कर रहा था कि कहां पर जा रही है, क्या मंगवा रही है, इस तरीके की चीज़ें वो कर रहा था, क्योंकि वो था उसके पास में इतनी ऑथराइज पावर थी कि भैया वो ट्रैक कर पाए, क्योंकि वो लड़की भी उसी फूड डिलीवरी एप्लीकेशन को यूज़ करती थी। अब देखो नाम डिस्क्लोज नहीं किया लेकिन वो बड़ी एप्लीकेशन है तो आप खुद समझ सकते हो। तो यहाँ पर लड़की जब भी कहीं पर भी जाकर खाना मंगवाती थी तो उस लड़के को पता लग जाता था कि ये यहाँ पर गई हुई है और यहाँ पर इसने खाना मंगवाया, जिससे कि वो रियल टाइम लोकेशन उसकी जान पा रहा था, क्योंकि उस एप्लीकेशन के अंदर रियल टाइम लोकेशन की परमिशन दे रखी होती है हमने, जिसकी वजह से मालूम चल रहा था उसको, क्योंकि वो C R M tool use कर रहा होगा, कोई टूल होता होगा उस प्लेटफॉर्म के ऊपर जहाँ पर मोबाइल नंबर डाला और ट्रैक हो जाता है कि भैया ये खाना इस एड्रेस पे मंगाया था, ये खाना इस एड्रेस पे मंगाया था, ये इस वक्त मंगवाया था, ये इतने का था, उतने का था। तो इस तरीके की डिटेल इसके पास में जा रही थी, जिसकी वजह से ये परेशान कर रहा था अपनी गर्लफ्रेंड को ये बता बता कि, कि अच्छा यहाँ पर घूम रही है, अच्छा वहाँ पर घूम रही है। तो इस तरीके से ये स्टॉक कर रहा था अपनी एक्स गर्लफ्रेंड को, जो कि इसको कब का छोड़ चुकी थी। मतलब यहाँ तक नौबत आ गई थी कि लड़की ने अब फूड ऑर्डर ही करना बंद कर दिया था। दोस्तों हर साल एयर प्यूरीफायर की सेल इतनी ज़्यादा क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि दिवाली का जब वक्त आसपास में आता है या कह लो सर्दियों का वक्त आना शुरू हो जाता है तो दिल्ली के अंदर स्मॉग होना शुरू हो जाता है, पॉल्यूशन ज़्यादा होना शुरू हो जाता है, जबकि दिल्ली के अंदर पूरे साल ही पॉल्यूशन रहता है, क्योंकि हम दिल्ली के अंदर रहते हैं तो मालूम रहता है कि किस तरीके की सिचुएशन होती है। लेकिन इस टाइम पर सबसे ज़्यादा एयर प्यूरीफायर वालों के मज़े आ जाते हैं कि ये ख़रीद लो, वो ख़रीद लो, इससे तुम्हारे घर की एयर क्वालिटी बढ़ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो इस तरीके की चीज़ें ये इसी वक्त में होती हैं जब दिवाली आ रही होती है, जिसके बाद में इनकी सेल उतनी ज़्यादा नहीं रहती जब दिवाली चली जाती है। तो मतलब अभी इस वक्त में हर जगह यही देखने को मिल रहा है कि एयर प्यूरीफायर ले लो, एयर की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा गंदी होती चली जा रही है। और अब शायद आने वाले वक्त में हमको शायद इवन ऑड का रूल भी देखने को मिल जाए कि भैया पोल्यूशन रोकना पड़ेगा। अभी कंस्ट्रक्शन का तो सुनने में आया कि भैया कंस्ट्रक्शन रुक चुकी है दिल्ली के अंदर कि भैया ये मत करो, इससे भी पोल्यूशन हो रहा है। दोस्तों हम इंडिया के अंदर यहाँ पर खुश होते हैं कि हमारे पास में यूपीआई है, कई सारी कंट्री के अंदर यूपीआई है नहीं, लेकिन चाइना हमसे बहुत ज़्यादा आगे है, वो जी रहा है 2050 में, क्योंकि वहाँ पर फेशियल रिकग्निशन सिस्टम का तो छोड़ो, अब पाम रिकग्निशन सिस्टम भी है कि मतलब आप पेमेंट अपने हाथों से भी कर सकते हो, बस हाथ दिखाया और उसके बाद में आपकी पेमेंट हो गई कुछ इस तरीके से। बस यहाँ पर आपको रजिस्टर करना पड़ता है उस डिवाइस के ऊपर अपने पाम को, और उसके बाद में शायद उसमें थोड़े बहुत पैसे भी डालने पड़ते होंगे। जिस तरीके से मेट्रो के अंदर जब हम जाते हैं तो मेट्रो का कार्ड हम रिचार्ज करते हैं, तो उसी तरीके से आप अपना पाम दिखाओ और उसके बाद में आपकी एंट्री हो जाएगी और अगले स्टेशन पे जब भी आपको उतरना हो तो आपकी एग्ज़िट हो जाएगी वहाँ से। तो इस तरीके से काम होता है वहाँ पर, और इसी चीज़ को कई सारे स्टोर ने, रेस्टोरेंट ने अडॉप्ट कर लिया है, जहाँ पर पेमेंट सिस्टम अब पाम से भी हो जाता है। मतलब आपने अपनी हथेली दिखाई और आपका काम हो गया। बट हाँ, यहाँ पर कंसर्निंग चीज़ यही है कि भाई इस तरीके की चीज़ें क्या पता किसी की बायोमेट्रिक को चोरी करवा ले या हैक करवा ले, उसके बाद में उसकी पेमेंट सामने वाला बंदा काट रहा है कोई ग्लव्स पहन के जिसके ऊपर उसका पाम बना हुआ है। तो इस तरीके की भी चीज़ें हो सकती है, क्योंकि हमने देखा है कि फेक अंगूठे से भी कई सारे लोगों ने बायोमेट्रिक चुराने की कोशिश की है।